Hello everyone, welcome to YES Academy. आज इस वीडियो में Group 5 का जो आप लोगों का एग्जाम हुआ है उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में जानेंगे। Pharmacist, lab technician and other equivalent post जितने भी पोस्ट हैं उसके बारे में अलग अलग कट ऑफ जानने वाले हैं कि आप लोगों का कितना नंबर आया है तो आप लोग सेफ जोन में हैं और आप लोग आगे की तैयारी कर सकते हैं। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए कि आप लोग कितने नंबर आ रहे हैं और कितने नंबर आने चाहिए तो आप लोगों को तैयारी अच्छी है और आप लोग सेफ हैं, यानी आगे की तैयारी आप लोग कर सकते हैं। तो चलिए आप लोग बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की नई वीडियो पाने के लिए। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, देखते हैं किस पोस्ट के लिए कितना कट ऑफ होना चाहिए। चलिए पहला देख लेते हैं। पहले हम लोग देखते हैं Lab Technician के लिए Group 5 का जो एग्जाम हुआ है MPEB Group 5 का Lab Technician की कट ऑफ की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के लिए देख सकते हैं। आप लोग को बता दूं प्लस वन और प्लस माइनस आप लोग कट ऑफ को लेके चलना है। प्लस वन प्लस और माइनस वन कट ऑफ को लेके चलना है। एक नंबर ज़्यादा एक नंबर कम भी आप लोगों का हो सकता है, आप लोग को ध्यान रखना है क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होना है। उसके बाद आप लोगों को कुछ भी हो सकता है। जैसे एमपीपीएससी का भी कट ऑफ आया है तो कुछ कहा नहीं है, किसी का एक्सपेक्टेड कट ऑफ धरा का धरा रह गया, लेकिन बहुत ही ज़्यादा कट ऑफ चला गया क्योंकि उसमें आरक्षण का मामला था, चालीस परसेंट जनरल को दिया गया है। देखना है आप लोगों को, उसको नोटिफिकेशन पढ़ोगे तो आप लोग समझ में आ जाएगा। देखते हैं Lab Technician का कट ऑफ आप लोगों का क्या रहने वाला है। आप लोग कितने नंबर आना चाहिए Lab Technician में तो आप लोग सेफ जोन में हैं। तो है आप पहले देख लेते हैं जनरल कैटेगरी का। जनरल कैटेगरी कितना होना चाहिए, सेवेंटी थ्री और सेवेंटी फाइव के बीच में है, आप लोगों का सेफ जोन में है। आप लोग को बता दो plus one plus plus minus लेके आप लोग जरूर चलना है, प्लस वन और प्लस माइनस वन लेके चलना है, यानी सेवेंटी टू भी हो सकता है और सेवेंटी सिक्स भी होता है, हो सकता है हाई में, आप लोग को ध्यान रखना है। जनरल कैटेगरी में है तो आप लोग सेवेंटी थ्री और सेवेंटी फाइव के बीच में है, आप लोगों का सेफ जोन में है, यानी आप लोग आगे आगे तैयारी के बारे में सोच सकते हैं। नेक्स्ट है ओबीसी कैटेगरी। ओबीसी कैटेगरी है सिक्सटी सेवन और सिक्सटी सिक्सटी सेवन से सेवेंटी परसेंट आप लोगों का मार्क्स आ रहे हैं, आप लोग तैयारी अच्छी है और आप लोग सेफ जोन में हैं। और इससे नीचे आ रहा था आप लोग नीचे जोन, मतलब आप लोग सेफ जोन में नहीं है। नॉर्मलाइजेशन में कुछ भी हो सकता है कि कुछ शिफ्ट वाइज उन लोगों का नॉर्मलाइजेशन होता है, जिस शिफ्ट का पेपर टफ आता है उसका नॉर्मलाइजेशन थोड़ा सा नीचे जाता है और जिसका ईजी आता है उसका थोड़ा सा ऊपर चला जाता है। आप लोग को ध्यान रखना है। जनरल का सेवेंटी थ्री से सेवेंटी फाइव है, Lab Technician का किसका, लैब इसमें Lab Technician का देख रहे हैं और अभी Group 5 वो सब का देखने वाले Pharmacist का अलग अलग। और E D, E W S category का है 71 से 74, कितना है 71 से 74 आप लोग को रहना चाहिए। एस सी कैटेगरी का है, एस सी का है 56 से 59, 56 से 59। और एस टी कैटेगरी का है, क्या है एस टी कैटेगरी का है 51 से 53, क्या है 51 से 53 रहना ही चाहिए, तभी आप लोग सेफ जोन में माने जाएंगे। आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं Staff Nurse का। क्या Staff Nurse का कट ऑफ कितना रहने वाला है 2021 का, क्योंकि पेपर ना जो ज़्यादा टफ आ रहा है, ज़्यादा टफ भी नहीं आ रहा है, ना ज़्यादा ईजी आ रहा है, मीडियम रेंज में आप लोग का पेपर आ रहा है, तो आप लोग को ध्यान रखना है, ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाला, ना ज़्यादा लो जाने वाला है, मीडियम में रहने वाला कट ऑफ भी। नेक्स्ट है जनरल कैटेगरी। जनरल कैटेगरी है फिफ्टी, सेवेंटी फाइव से 78 रहने वाला Staff Nurse का, कितना 75 से 78, जो Lab Technician थोड़ा सा कम था लेकिन इसमें थोड़ा सा बढ़ गया है Staff Nurse में। ओबीसी कैटेगरी का रहने वाले हैं 70 से 73, कितना 70 से 73 के बीच में रहने वाला, आप लोग को ध्यान रखना है। ये है Staff Nurse का। आप लोग चाहे तो कॉपी में नोट डाउन भी कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए। ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, आप लोग प्लस वन माइनस वन लेके चलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनी सॉरी कट ऑफ है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 73 से 75, कितना 73 से 75 के रहने बीच रहने वाला है। नेक्स्ट है एससी कैटेगरी, कितना एससी कैटेगरी ये 51 से 58 से 61 के बीच रहने वाला है। एसटी का है 54 से 57 के बीच में रहने वाला है एक्सपेक्टेड कट ऑफ। और बहुत कुछ तो नॉर्मलाइजेशन पे डिपेंड करता है, उसके ऊपर क्या हो रहा है। नेक्स्ट है ये है Lab Attendant का कट ऑफ क्या है, अटेंडेंस का ये है आप लोगों का जनरल कैटेगरी का 71 से 73 के बीच रहने वाला है और ओबीसी कैटेगरी का 68 से 72 के बीच रहने वाला है, 68 से 72 और जनरल का 71 से 73। और E W S, E W S category का 69 से 72, एससी का 58 से 62 और एसटी का रहने वाला है 51 से 54। हमेशा एससी का एससी से नीचे नीचे ही जाता है एसटी का, आप लोग को ध्यान रखना है, ज़्यादा तो नहीं रहने वाला है। अब देख लेते हैं assistant animal medical area officer cut off का कितना रहने वाला है। ये आपको रहने वाला है जनरल कैटेगरी का 72 से 75, 72 से 75, ओबीसी का रहने वाला है 67 से 71। अब ओबीसी जनरल में ज़्यादा फर्क नहीं रहा, नहीं रह गया है, बस एक दो नंबर का फर्क रहता है, नहीं तो सेम कटा जाता है, आप लोग को ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में ये रहने वाला है सेवेंटी से सेवेंटी टू, एस सी का रहने वाला है फिफ्टी सेवन से सिक्सटी परसेंट और एस टी का रहने वाला है फिफ्टी वन से फिफ्टी फोर। और बहुत बहुत सारी पोस्ट हैं जिसमें बहुत कम पोस्ट है, उसका कट ऑफ नहीं जारी किया गया है क्योंकि इसी के बीच में रहने वाला ज़्यादा न जाने कम जाने वाला न ज़्यादा, इसी की रेंज में आप लोग का कट ऑफ आता है। आ नहीं, नहीं नंबर आता है तो आप लोग सेफ जोन में हैं, नहीं तो आप लोग नीचे हैं, स्लो में हैं, आप लोग कोई आप इससे ज़्यादा नंबर लाएंगे तभी कुछ हो सकता है। तो ये रही आज की कट ऑफ पूरी डिटेलिंग। यदि आप लोग चाहें तो लिख भी सकते हैं या इस वीडियो को देख लीजिए। इसके बीच में आप लोग का नंबर आ रहा है तो आप लोग सेफ जोन में हैं, नहीं तो आप लोग ही देख सकते हैं। एग्जाम की तैयारी अच्छे से कीजिए। आप लोग को और किसी भी एग्जाम एमपी पुलिस, एमपीपीएससी यदि और एमपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग चैनल पर बने रहिए, आप लोग को डेली बाय डेली वीडियो मिलती रहेंगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।